टो हम नहीं के काम का भी तोड़ा आप लिखते रहीएगा ऑप सि दिरा मिल जाएए यह समझसे हो गया आप कि आ पाटियां एक जो ठोकर के काम कर रही हैं तो आप अच्छी तरह जान लिजिए कि इसी का नतीजा होगा कि अभी जो केंद्र में हैं अब वो हारेंगे अब जाएंगे यह पक्का जान लिजिए और अभी आपको बताया गया कि कैसे मीडिया पर ही कब्जा कर लिया है कोई भी कि बात कम शपता है और ज्यादा तर उन्हीं की बात शपते रहती कितना काम पहले हुआ है अलग-अलग राज्यों ने कितना काम किया है दुसरे दुसरे पाटियों उसका कम शपता है आई यह कम करते हैं अव ज्यादा शपता रहता है तब ही ता आप लों पर कब्जा नही तब तब पाए है जब एक बार उनसे मुक्ती मिलेगी तब आप सब प्रेस वाले आजाद होईएगा और जो आपको उचित लेगा वही लिखिएगा और वही बूरिएगा यह बहुत जरूरी है अगर प्रेस के लोग कुछ लिखते हैं कहीं क्या काम हो रहा है क्या ठीक नहीं हो रहा है वो जब लिखते हैं तो उसका अफर जनता पर कितना पड़ता है और आज कल देख रहे हैं कोई काम नहीं कर रहे हैं अखाली उनका बढ़ाई हो रहा है आज जो राजजवाला वेचारा जो काम कर रहा है उसकी चर्चा कम होती तो यह नहो गया इसलिए पताई है देश के इतिहास को यी बदलना चाहते हैं तो हम लोग सब मिल करके देश के इतिहास को नहीं बदलने देगे और सब मिल करके जो अपना देश है वो पुरा मजबूती के साथ होगा और समाज के हर तबके का उठान होगा और किसी की उपेक्षा नहीं होगी तो इसलिए सब मिल करके और जानते भी नहें बहुत कोशीज चलते रहते हैं हिंदू, मुस्लिम कुछ इधर उधर हो जाए लेकिन सब को एक जुठो करके नहें जी देश तो सब का है न तो सब एक जुठो करके हैं तो सब मिल करके अज़ सारा अच्छा काम कर रहें तो सब को लेकर के आगे बढ़ाना है और तो इसलिए जरूरी है कि अब सब लोग अब अच्छा हो गया है सब लोगों को अपना अपना अधिकार था तो लेकिन अब इतना जादा हम कोशिस करते रहे कि जुठा मिल जाएए तो बात समस्दे समस्दे हो गया अब तो हम यही चाहते हैं कि अब तेजी से काम हो तो आज ही तय कर लिया है दोगों ने कि अब तेजी से हम लोग अभी से सुरू कर देंगे अब कोई ठीकाना नहीं है चुनाव समय के पहले भी हो सकता है कोई ठीक नहीं है इसलिए हम लोगों को भी तो इलट रहना न पड़ेगा इसलिए हम लोग सब इंटरनल बात पुरा कर लिए यही पुरा बाती है और बाकी कई लोगों को अब जिम्मेवारी दे दी गई है सब तरह का काम करेंगे इसके लिए बहुत अच्छा है और आप सब लोगों से भी आगरह करेंगे कि किरपा करके जब हम लोग अब एक जूठ हो गए है तो हम लोग के काम का भी थोड़ा आप लिखते रहिएगा थोड़ा पुर्चार करते रहिएगा